हरनिया जब हमारे शरीर में आता है या हरनिया हमारे शरीर में जब होता है तब abnormal swelling पेट के बहार की तरफ आने की वज़े से उस जगे का swelling बढ़ता है वो जगा abnormally बहार की तरफ पुश होती है या बहार की तरफ आती है जिससे दर्द होता है जिससे काफी टाइम जब हम लंबे समय तक खड़े रहते है तब वो बाग शरीर के बहार की तरफ आने की वज़े से लंबे समय तक dragging type का pain होता है अब यह हरनिया जब लंबे समय तक रहता है और वापस पेट के अंदर नहीं जाता है उस समय पे उसको irreducible हरनिया बोलते हैं और वो irreducible हरनिया की वज़े से आत्में obstruction या strangulation होने की संभावना है जो intestinal obstruction के रूप में symptom देता है